ब्रिक के बाद एक बार फिर क्राइम रिपोर्ट में आपका स्वागत है पॉबलिसिटी दोधारी तलवार है जी हाँ सुर्खियों से दुकान चलाने वाली राखी सावन एक नए जहमेले में फस गई हालत यहां तक पहुँच गई है कि विवादों की इस मलिका के पोस्टर जलाए जा रहे हैं और पुलिस थाने में इनके खिलाप मामला दर्च किये तुमारे सेटिंग बगाड़ दूगी परसे नीचे तक राखी का इनसाफ में जहांसी से अपने परिवारिक जगड़े से निप्टारा चाहने वाले लक्ष्मन को राखी ने इतना बुरा भला कहा कि उसके जीने की एक्षा ही खत्म हो गई और राखी ने लक्ष्मन के पत्या करने पर मजबूर कर दिया मुंबाई के मुलुण ठाने में कॉंग्रेसी कारेकरताओं ने राखी के खलाफ मामला दर्ज करवाया और जम के प्रदर्शन किया जिसके कारण वो शो को उसने तापरतों बीचों में से छोड़के घर चले गया वो जहासी का रेने वाला है तो वहाँ पर जाके वो तीन दिन तक उन्होंने खाना नहीं खाया और चवते दिन दस तारिक को उसकी मोतों के तो हम आज यह कॉंग्रेस के सभी कारेकरताओं यह और तापर तो राकी सावन को एरेस किया जाए और तलब है के राकी के खिलाव चांसी में अपरादिक मामला दर्ज किया गया है जिन धाराओं के तेहत राकी पर मामला दर्ज हुआ है उन धाराओं के तेहत उसे कम से कम छे महीने जेल में रहना पड़ सकता है या संदरबात टैंचे और एक्शन राकी सावंत और एक्शन गया या संदरबात मायागड़ कंप्लेंट प्राप्त धाली ले आए मुलून पूली स्टेशन सा या ठीकानी संबंद नसल्याने में ही संबंदी कंप्लेंट हमचे एड़ ओपिसला फारवर्ड करना रहा है बहराल राकी तो लक्शमन को इनसाफ नहीं दिला सकी लेकिन लक्शमन को खुदकुशी के लिए उक्साने के आरोप में अब राकी को हकीकत की अदालत में हाजरी लगानी होगी विनोद राए क्राइम डेस्क समय मुंबई यहां पर रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए ब्रेक के बाद फॉरन हाजर होंगे तो आप चलते रहिए समय मुंबई के असाथ कर दो आप लगाज़ के बाद बाद से लिए आताव होगी